हेलो दोस्तों वेलकम टू सित्थी पंजाब पंजाब रिलेटेट करंट अफेर्दी डिसकस्चिन जी तो अब अब बहुत स्वागत है अज आप पच्छी तो लेके स्ताई मार्च तक ते जड़े करंट अफेर्ज हो डिसकस कर लवांगे पहला कंटेंट्स देखले में पंजाब विच मनुस्पल वेस्ट प्रोसेसिंग ते कुछ डाटा आया है इन्हों देखला मांगे अंसर्स ते ऐसेज विच यूज कर सकते हैं ते काफी सिग्निफिकेंट होएगा सेक्स रेशियो ते डाटा आया है पंजाब दे अगेन बहुत इंपोर्टन्ट है एसेज लई ते मेंस दे अंसर्स लई इसलिए इन्हों भी आपा लिख लावांगे देन इंपाक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज और अगरी कल्चर अगेन बहुत ही इंपोर्टन्ट टॉपिक विद रिस्पेक्ट टू यूर ऐसे ते तो आडे मेंस दे अंसर्स क्योंकि यह जे क्वेश्चन रिपीटेड ली आंदे रहें देने मेंस जे ते ऐसे जे हाईली प्र प्रिच कर सकते हैं तो इसे लिए उस परस्पेक्टिव तो इंपोर्टन्ट है नो ये दो न्यूस बचिया ये अपनी प्रिलिम्स लेए काफी इंपोर्टन्ट है बॉल्ड वॉक्सिंग चैंपियंशिप चेंडिया दे दो लेडीज ने दो विमेन अथलीट्स ने बहुत प्रिलिम्स चे क्वेश्चन आ सकता है ठीक है जी अगे बदन तो पहला प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करो साड़ा चैनल ताकि पंजाब पीसेस दे सारे एस्पिरेंट्स नों सी बहुत उना दी प्रेपरेशन विच बहुत मदद कर सकीए ठीक है जी स्टार्ट कर दे मनुसिemale वेश्ट चेड़ा है प्रडू सुनदा है याथ ओनौ एस पूरे टोटल वेश्ट जो जिटना भी प्रडू सुनुनदा है 66 पंजाब विच प्रोसेस हो रही है अठ प्रेसंट थीक है आसी जिटना भी वेश्ट टोटल वेश्ट प्रोसेस कर रहे हैं ओन्ली 66 पर या आपके सक्दे हैं कि यसी उनु प्रोसेस कर पारे हैं बाकी सारा वेस्ट क्या है या ता लैंडफिल्स च प्या होना है अन्सेग्रिगेटेड या जिवे तुसी डंप्स फगेरा देखते रहने हों दिल्ली च देखे होंगे बहुत वड़े-वड़े पहाड चंडी गढ़ अगर तुसी आए होएं और चंडी गढ़ चे देख्या होना है ता इस तरीके नाल अन्ट्रिटेड अन्मानेजड वेस्ट प्यारेम था है बड़ उनली 66% है जिन्नों तरीके नाल मैनेज किता है राइट नाओ अगर तुसी नाश्टल अवरेज देखो पूरे इंडिया च जड़ा है नाश्टल लेवल ते देख। जड़ाएं प्रॉसैसोर्या है पर्टीकुलर सिटीद चीटी आ चर चा सारा डासारा इदा वेस्ट प्रॉसैसोर्या इसलिए तुसी जादा सफाई ते ग्री नेज देख़ें चंड़िध विच क्योंकि ओपल लिन वेस्ट जड़ है थे नहीं फेलाया जान्दा कई-कई sectors चता strictly segregation at source वी हुनदा है segregation at source था क्या मतलब है जिवे का रानोई households नोई ही आप दा waste जड़ा है सुक्का ते गिल्ला कूडा जड़ा है अलगला करके देना पहमता है तर चंडिगर जड़ा है काफी advanced level ते है अगर आपा पंजाब दिगल करिये ता ही देखो इदा processing rate वी 100% है बाकी आप दे neighboring state दी आपा दिगल करिये हर्याना ओवी आपने तो कुछ level तक अगे ही है 69% दे प्रोसेस कर दे है ही माचल देखिए ही माचल आपने तो काफी पिछे है obviously देखो tourist state है footfall बहुत है outsiders दा management करना बहुत मुश्किल हुंदा इस तरी जगामा ते फुटफॉल ज़ादा होवे बारले लोका दा ता इसे लिए देखो इनना दा waste processing जदकी है ननू सब तो ज़ादा जरूरत है ही मालियन state है high risk prone vulnerable state है पर इनना दा 34% ही है ये दो तिन डाटा जड़े है तुसी यूज़ कार सकते हो पंजाब दा national average याद रखो चंडिगड हर्याना ते ही माचल दा ट्राय करो याद करम दा ताकि आप आंसर्स चो comparative basis दे अनालिसिस दे सकीए ठीक है उन वेस्ट प्रोसेसिंग दा significance क्या हुंदा है या पाइनना क्यों कह रहे हैं वेस्ट प्रोसेसिंग चाहिए दी है देखो urbanization urbanization क्या हुंदी है जदो जादा तो जादा तो अड़ी rural population जेड़ी है ओ आके urban areas विश सैटल हून लग जंदी है ठीक है तो जिमें जिमें population shift हो रही है cities विच urban areas दे विच ओदे नाल नाल काफी सारे problems generate हुंदे है वन सब तो बड़ा problem है waste generation जिनने ज़्यादा लोग रहेंगे उनना ज़्यादा वेस्ट generate होगा उनना ज़्यादा वेस्ट नू प्रोसेस करन दी जरूरत पड़ेगी सानू ठीक है अगर आप वेस्ट नू प्रॉपरली हैंडल नहीं कार पान दे ता काफी सारे problems शुरू हो जान दे है जिमेंगी air pollution ज इन्वाइर्मेंट लई अच्छा है ग्लोबल वार्मिंग दे परस्पेक्टिव तो नहीं अच्छा है नहीं human health human respiratory system दे परस्पेक्टिव तो अच्छा है एसे लिए सब तो पहला था environmental degradation नू बचान ली air pollution नू कंट्रोल करन ले human health ले सानू waste processing दी काफी जरूरत है ठीक है सेक देखो बहुत सारे अनिमल जानवर तुसी देख दो इस चो मुह मार दे फिर देने कुट्टे का उस जो भी हो animal diseases भी ओदिनल जेनरेट हुन दिया है human diseases भी काफी उनना दे करके जेनरेट हुन दिया है ता अगर आपा देखो वर्ल्ड लेवल ते one health approach दा कॉंसेप्ट चल रह है तो सब दे करके health issues आ सकते है तो सब नूँ manage करना बहुत जरूरी है ठीक है ता इसे लिए अगर आपा one health दे goals भी achieve करना चानने हैं diseases तो बचना चानने है animals जा as well as humans जा ठीक है पहलना आप मारी animals जान दिया है और बात चे है humans नूँ shift कार देने ता इसे लिए again waste processing useless waste processing बहुत जरूरी है ओस तो बाद beautification tourism लही हुन तुसी खुद देखो तुसी आहजे कार विच रहना पसंद करोंगे जिते सारा टाइम गंद फैल या रहंदा है राइट एसे लही आपा personal hygiene ते बहुत significance दिनने है क्योंकि mentally भी काफी stressful हुंदा है unhygienic living ता इसे लिए आपनी cities the beautification वेरी green city, clean city ता उदा कारण एही है कि आप दे वेस्ट नुए properly manage कर दे है राइट उस तो बाद tourism नूँ अगर तुसी attract करना चानने हो जिए आपनी दिल्ली वर्गी जगामा है पंजाब जगर आपा चानने है कि tourism वदे it is very important कि आप आप दे पंजाब नू clean ते green रखिये revenue, tourism revenue आपा नू waste processing ज़रूरी है बाकी land next significance क्या है देखो land नी जड़ी है landfills which occupy हुंदी रहंदी है अगर अपने waste नूँ आपा properly process कर दे रही है, reuse कर दे रही है, recycle कर दे रही है, decompose कर दे रही है आपा जड़ी landfills वाली land है उनू free कर सकते हैं और उनू किसे better purpose ले use कर सकते हैं, एक एड़ांटेज हो सकता है then quality living standards, जिम मैं तो आपा नू किया, we all want to live in places that are healthy, beautiful, clean, green, right that is why everyone loves Chandigarh, that is one reason, right ता इसे लिए अगर आपा सारे Punjab विच quality living standards देना चानने आप दी population नू waste processing दे विच हो effort पाना आपने लिए बहुत ज़रूरी है ठीक है, एक उच points लिख के रखो, urbanization दा topic तो आड़े society, social issues दे पाट विच है urbanization विच waste management, solid waste management दे question आ सकता है ता ये सारा data दे points हो थे use किते जा सकते ने, right next topic कर दे आपा, गुर्दासपूर sex ratio dips, government calls for urgent steps ठीक है जी, हुन जिना ने basic demographic, geography पड़ी होई है उननों sex ratio ता मतलब पता ही होएगा sex ratio ता basically मतलब है how many females are getting born per percentage of males या तुसी कह सकते हो कि किन्नी females, किन्नी males born हो रही है उदी proportion नू आपा sex ratio के दनने है usually आपा suppose कर लएने है कि thousand males born हो रहे है एदे अगेंस्ट किन्नी या females birth लेरिया है ओनू sex ratio ता यूज किता जान्दा है ता इत्थे भी जड़े numbers लिखिया हो इसे तरीके नाल है 926 ता क्या मतलब just to explain you sex ratio ता concept 926 sex ratio है मतलब 926 women are born per thousand males कि अगर पंजाब विच thousand males birth लेरेने ता ओदे अगेंस्ट सिरफ 926 women ही birth लेप आ रहेने ठीके, that is basic sex ratio ये ते question आम्दे रहेंदे ने already 2013 PPSC विच question आ चुक्या है sex ratio ते not Punjab but overall India दी ता ये याद रखना है अगर पंजाब दी भी याद रख होंगे ता questions जो काम आएगी elimination वेगरा दे through राइट, हुन डाटा क्या आया है 2021-22 ता ये डाटा आया है Civil Registration System Report ने ये डाटा अपने कोल present किता है पंजाब दी अगर तुसी sex ratio देखो average 926 है ये डाटा भी थोड़ा इनना healthy नहीं है, although पंजाब ने improve काफी किता है, पहलना था 800, साढ़े 800 दे नेडे पंजाब दी sex ratio हुन दी सी, हुन काफी improve होई है बढ़ अगर तुसी गुर्दासपूर district दी गाल करो पंजाब विच ता काफी concerning data है, सिरफ 887 sex ratio है गुर्दासपूर्दी, right this is why, this has been in news laggard district है, ये तुसी कह सकते हूँ बढ़ पंजाब दे काफी district अच्छा भी काम कार रहेने SBS न अगर देखो, 948 है इस च, रूप न अगर तुसी अगर देखो, ता 946 ये दी sex ratio है, ठीक है ये data लिखके रखो, sex ratio दा काम आएगा, right ता, उन्हें पंजाब गवर्मेंट ने measures ये steps क्या लितते है sex ratio नो stabilize करन लिए पंजाब विच, सब तो पहला ता legal action लितता गया है जड़ी pre-conception and pre-natal diagnostic technique act है, ये इस नो अच्छे तरीके नाल implement करन दा कोशिश कित्ती गई है ये act ही actually regulate कर दी है abortions विगेरा sex selective जड़े abortions हुन्दे है, उन्हाँ नो combat करन लेई, ये act बनाई गई सी, ताहुन पंजाब गवर्मेंट जड़ी है, वो कोशिश कार रही है कि एस आक्ट नो अच्छे तरीके ना implement किता जावे, इसे लिए कुछ-कुछ एरियास चाप पाएदे results देख रहे हैं, जदकी गुर्दासपुर वर्गे districts चापा results नहीं देख पारे, ताहुन पंजाब गवर्मेंट ने ही क्या है, एस district विच, clinics जादा चाप पे मारे जान जित्थे वी ultrasound facilities है, ultrasound scan दे थ्रू ही, fetal detect you know, fetal da, sex detection हो सकदा है, ताह इसे लिए एह जे clinics, which inspection zone की कोई irregularly ताह नहीं use का रहा, right क्योंकि usually abortions जड़े हुं देने, ओहो, एसे लई किते जाम देने, क्योंकि favorable sex नहीं है, child दा, यानि की male preference बहुत जादा हुं दी है, usually अपने India, which specially बाकी countries चभी एह सेम problem है, सिरफ इंडिया नी, चाइना विच वी यही problem है, कुरिया चभी यही problem है male preference जादा रहन दी है एसे लिए जड़े है, बच्च्या नू मार दिता जानदा है, इसे लिए female ratio जड़े, skewed भी मन्नी जाम दी है, इसे लिए सब तो पहला step जड़ा लिता जा रहा है ओहो, unauthentic abortions नू चेक करनदा लिता जा रहा है, गुर्दास पुरविच ठीक है, अपने लिए data important है इनू याद करके रखो एक्ट दा नाम याद करके रखो कोई question आवे, कोई case study आवे, ता तुसी PC PNDT Act, at least short form याद रखो, इनू तुसी उते यूज करके आना है, full form लिखोंगे ता obviously जादा marks मिलनगे ही मिलनगे, राइट, ता ए दो facts याद रखो now next news कर दे, आपा infrequent rains climate change impact on agriculture ता हुन तुसी देखी रहे हूं कि में, कि मौनसुन, हजे मौनसुन दा मिनना जून जुन जुलाई विच शुरू होना है बट तुसी हुनी ही किन्नी heavy rains, heavy rain showers जड़े हैं, witness कर रहे हैं हूं ए सब impacts ने climate change दे, कि में climate change जड़ा है आपनी human activities करके culture ते क्या impact आ रहे है ओधा data आ या है, देखो ए डाटा दे according क्या जा रहे है Punjab दे बहुत सारे districts ते wheat जड़ी आपा सोग इती होई है farmer ने, ओधी wheat production ते obviously impact आएगा क्योंकि एन्नी heavy rain नाल जड़े हैं crops जड़े हैं, वो flattened हो जन दियाने एनी तेज तेज हवा चाल दिया है जड़ी आएं सिदी खड़ी हुन दिया है crop ओ सारी बैजन दिया है and that impacts the production of the crop ठीक है, ता major districts which Punjab दे है, witness किता गया है कि 15 तो 20% जड़ा है area, वो high velocity winds करके ते rain करके impact हो जाएगा ता तुसी एहे data, एहे example जड़ी है, climate change दे topic विच लिखके रखो, climate change दे impacts on our economy on agriculture sector ता उत्थे तुसी यूज़ कर सकते हो again, ऐसे जगेराज काफी काम आएगा, right next important topic है world women boxing championship बहुत ही important topic है world boxing championship जड़ी आपनी चाल रही है right ते एस दे विच women दा competition हो रहा है, ता ए दो इंडियन women ने काफी significant performance इस championship विच किती है सब तो पहला तुसी फर्स्ट फोटोच देख रहे हो, निखात जरीन 50 कीची category चे खेल दी है ते इनना दा second consecutive world championship दा एए हे खिताब है right second consecutive इनना दा world championship विचे हे खिताब है ता इनना दा नाम याद रखना है क्योंकि question आहीं आसकदा है सिद्धा कि which Indian women has won the world boxing championship for the second straight year this year ठीक है, इस साल जे question आना है ता निखात जरीन इहे individual है ठीक है, देन लवीना बॉडगों, शी इस also an important player 75 kg विचे खेल दी है इनना नियाव दा first women world boxing championship दा gold medal जिता है gold medal ठीक है, तो 75 category करके ये ते भी question आसकादा है personality based questions आ जन दे है ता ये दोनों नाम याद रखो right now last topic, world's highest railway bridge देखो, इंडिया दे विच world's highest railway bridge जेडा बनिया है केडी river ते बनिया है चेनाब river ते बनाया गया है जम्मू कश्मीर दे एरिया विच एहे स्थित है तुसी ये image विच देख सकते हूं right by the end of the month it is expected that it will be operationalized right एहे almost 1100 तो जादा दी feet दी height ते है दुनिया विच एनना height ते कोई वी railway bridge नहीं है ये चेनाब bridge जेडा है दुनिया विच होवेगा इननों बनामते almost 1400 करोड रुपया लग गया है right एक भारत श्रेष्ट भारत स्कीम दे अंडरे बनाया गया है जड़ा की फोकस का रही है पूरी इंडिया दी different state, different culture नो connect करंच तो हुन इनने पैसे लगा के बनाया ही क्यों गया major enemy states है ता ऐसे लगी ओथे अपनी हुन military deployment जड़ी है काफी खास रहन दी है ता उनना नों products पे जना, उननों weapons पे जना, उननों material पे जना वो दे लगी ज़रूरी है कि connectivity होवे किसे प्रकार दी ओस project दे अंडर भी तुसी कहा सकते है इस थोड़ प्रसेस दे अंडर भी यह bridge बनाया गया है बाकी एक connect करेगा काश्मीर दे important areas नों rest of India नाल ता tourism potential भी काफी जनरेट करेगा यह bridge ठीक है एथो railway जड़ जाएगी ता काफी tourism movement होएगी जीदे नाल economic benefits भी साननू मिलन गे security ले ही किता है आपा economic benefits ले ही किता है ठीक है that is all about today's news please like share and subscribe thank you so much for watching तो आनू कोई भी दिक्कत होए message me on the DM you can note down my number 888-3760-4500 you can message me at any time and ask your doubts thank you so much for watching